Hello ladies, uh, welcome back to my channel which is Women's World with Shailza Tyagi. Uh, इस वीडियो को आगे ले जाने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन करना चाहती हूँ। क्या आप अपनी स्किन का ध्यान रखते हैं? आप अपने परिवार का ध्यान रखते हैं, अपने बच्चों का ध्यान रखते हैं, अपने मम्मी पापा का ध्यान रखते हैं, अपने हस्बैंड का ध्यान रखते हैं, क्या आप अपना ध्यान रख पाती हैं? बिल्कुल नहीं रख पाती हैं। यह हर दूसरी महिला का प्रॉब्लम है। लेकिन आज की इस वीडियो में आपके साथ मैं एक ऐसे मास्क के बारे में बात करना चाहती हूँ जिसे आप बहुत ही कम टाइम में अपने फेस पे लगा के instant glow पा सकते हैं। बिल्कुल सही। तो बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए चलिए जानते हैं ये पैक कैसे बनता है और इसको कैसे इस्तेमाल करना है। Let's know the ingredients first.
तो इस मास्क को बनाने के लिए जो हमारा पहला इंग्रेडिएंट होगा वो होगा कर्ड यानी दही। इसके बहुत फ़ायदे हैं। ये आपकी स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है, आपकी एक्नेस को प्रिवेंट करता है, sunburn से आपके स्किन को बचाता है, आपके जो डार्क सर्कल्स हैं उनको लाइट करता है, जो स्किन के पोर्स हैं उनको भी टाइट करता है एंड आपकी जो स्किन है उसको टोन करता है। हम इसमें इस्तेमाल करेंगे बेसन, जो कि हमारी एक्नेस को ठीक करेगा, उनको ट्रीट करता है, आपकी डेड स्किन को रिमूव करेगा और आपकी टैनिंग को भी ये हेल्प करता है रिमूव करने के लिए। जो हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है टर्मरिक यानी कि हल्दी। इसके बहुत ही फ़ायदे हैं। ये एक मैजिकल पाउडर है। It has anti ageing properties. ये आपकी स्किन को लाइट करता है, आपके जो स्कार्स हैं acne के उनको भी लाइट करता है और उनको क्योर करता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो हम इस पैक को बनाने के लिए इस्तेमाल करेंगे वो है नींबू, लेमन। ये आपके acne को रिड्यूस करता है और आपके blemishes को भी रिड्यूस करता है, साथ ही में ये आपकी स्किन को ब्राइटन करता है, गोरा बनाता है। एंड जो हमारा लास्ट इंग्रेडिएंट होगा वो होगा एलोवेरा जूस। हम सभी जानते हैं ये हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। ये आपकी ड्राई स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है जो कि विंटर्स में सबसे अच्छी चीज़ है। आपकी स्किन के अंदर अगर इरिटेशन हो रही है, आपको ईचिंग हो रही है, उसको भी ये आराम दिलाता है। आपकी एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ इसके अंदर होती है। It fights acne and blemishes. आपके जो डार्क सर्कल्स हैं, पफीनेस है, उसको भी ये रिमूव करता है, हील करता है।
चलिए अब हम इस पैक को बनाते हैं। इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर लेंगे, लगभग दो चम्मच हम इसमें बेसन डालेंगे, उसके बाद एक चम्मच दही कर्ड हम इसमें मिक्स करेंगे और लगभग दो टेबलस्पून एलोवेरा जूस।
अब हम इसमें आधा टेबलस्पून यानी कि कुछ छः सात ड्रॉप लेमन के ऐड करेंगे, नींबू के। आप इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद ये आपको ऐसा दिखेगा। अगर आप इसको पतला करना चाहते हैं तो आप इसमें एक टेबलस्पून गुलाब जल डाल लीजिए, अदरवाइज़ ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है लगाने के लिए।
हेलो व्यूअर्स, सो अब हमारा फेस पैक रेडी है। मैं आपको दिखाना चाहूँगी ये इस तरीके का है और अब हम इसको जल्दी से अपने फेस पे लगा लेते हैं। That's it. लगभग इसको आप 15 से 20 मिनट के लिए आप अपने फेस पे रखिए।
Hello viewers, see the results. मैं आपके सामने हूँ। मैंने जस्ट अभी बाथ लिया है, मैं भी नहाई हूँ और मेरे फेस पे कोई भी मेकअप नहीं है। मैंने ज़रा सा भी मेकअप अपने फेस पे नहीं लगाया और आप देख सकते हैं मेरी स्किन कितनी स्मूथ और कितनी सॉफ्ट हो रखी है और इस पर बहुत अच्छा ग्लो भी आया हुआ है।
आई होप आपको मेरा ये मास्क बहुत पसंद आया होगा and I really want your reviews, क्योंकि, अ, इस मास्क को जब मैंने यूज़ किया इसके रिजल्ट्स बहुत ही अच्छे थे। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ख़राब है तो आई रिक्वेस्ट यू कि आप इस मास्क को हफ्ते में 2 से 3 बार यूज़ करें। अदरवाइज़ आप इसको सिंपली मॉइस्चराइज़ करने के लिए, अपनी स्किन को टोन करने के लिए हफ्ते में एक बार यूज़ कर सकती हैं। But I request you as again, because it is a women's world channel, तो आपको अपना ध्यान ज़रूर रखना होगा। So with the same I thank you very much to all of you to see my video, to watch my video, and if you like this video I request you to please like and subscribe my channel. Thank you very much and Jai Hind.